हेलो फ्रेंड्स, मैं बबीता आज बात करूंगी paneer ka pani के बारे में। इसे जो है मैं अपने पौधों में कैसे इस्तेमाल करती हूँ और इसका क्या रिजल्ट होता है। ये जो है आर्गेनिक फर्टिलाइज़र का बहुत ही अच्छा काम करता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। फ्रेंड्स, paneer ka pani जो होता है ये जो है एक आर्गेनिक फर्टिलाइज़र की तरह हमारे पौधों में काम करता है। इसके आगे जो है आपका कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र बिल्कुल फेल है। अगर आप ऑर्गेनिक तरीके से गार्डनिंग करना चाह रहे हैं तो इसका पानी अपने पौधों में इस्तेमाल करें। इसके इस्तेमाल से जो है आपके फूल वाले पौधे में इतने ज़्यादा फ्लावरिंग होते हैं, वो कोई भी फूल वाला पौधा हो, चाहे आपका हिबिस्कस हो, रोज़ हो, कोई भी मोगरा हो, जैस्मिन हो, जो भी पौधा है आपके पास फूल वाले, उनमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। और एक तरीके से जो है इसका पानी ओवरऑल ग्रोथ के लिए, पौधे की जो ओवरऑल ग्रोथ के लिए ये जो है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसमें जो है कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। आप इसे जो है इंडोर प्लांट्स, आउटडोर प्लांट्स, किसी भी पौधों में इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल सेफ़ है। बस एक बात का ध्यान देना है कि इसे इस्तेमाल कैसे करते हैं। इसके इस्तेमाल करने का तरीका होता है फ्रेंड्स, अगर आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में मिला देंगे तो ये आपके पौधों में नुकसान भी कर सकता है। तो इसलिए बस एक बात का ध्यान देना है कि आप इस जितना आपका paneer ka pani हो उसका दस गुना आप जो है मतलब प्लेन सादा पानी हमें इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे जो है एक लीटर के आसपास पानी था, तो इसमें मैंने ऑलरेडी थोड़ा सा पानी पहले ही मिला दिया था और बकेट में जो है पूरा पानी डाल के मैंने लगभग आठ या नौ लीटर के आसपास पानी होगा उसमें डालना है। तो इस तरीके से आप रेशियो की बात करें तो अगर आपने एक कप लिया है तो उसमें आपको जो है कम से कम दस कप पानी, प्लेन पानी मिलाना होगा। तो यहाँ पे जो है मैं अपने बालकनी में दे चुकी हूँ। ऐसे मैं चेंज कर कर के इसे अपने पौधों में इस्तेमाल करती हूँ। हमेशा जो है मैं किचन वेस्ट चीज़ों का ही अपने पौधों में इस्तेमाल करती हूँ। तो इस इस तरीके से तो ये हमारा पानी जो है बिल्कुल वेस्ट है। अगर आप गार्डनिंग नहीं करते हैं तो भी इसके पानी को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो है आटा गूंथने में और ग्रेवी बनाने में और ये चेहरे पे भी इस्तेमाल करने से हमारे चेहरे पे जो है बहुत ही ज़्यादा लाइट आती है। तो इस तरीके से इसके पानी को आप कहीं ना कहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो अच्छी बात है, अपने पौधों में इस्तेमाल करिए। इससे पौधे बहुत ही ज़्यादा ग्रीन रहते हैं, ग्रीनरी जो है पौधों में बनी रहती है। और साथ में फ्रूट वाले पौधे जो हैं आपके या फ्लावरिंग वाले जो पौधे होते हैं उनमें इस्तेमाल करिए, उसमें भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। बस एक बात का ध्यान देना है कि आपको जो है इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में पानी मिला के इस्तेमाल करना है। इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके पौधे के लिए बहुत ही ज़्यादा सेफ़ है और बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र का काम करता है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से जो है आप भी एक बार अपने paneer ka pani पौधे में इस्तेमाल करके देखिए। अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो वैसे तो मैं कभी भी केमिकल फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी अपने पौधों में यूज़ नहीं करती हूँ। जब फ्री में काम हो जाता है तो इस तरीके से आपको बाहर से ख़रीदने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, कोई भी फर्टिलाइज़र ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। तो एक बार अपने पौधों में इसका इस्तेमाल ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको इसका रिज़ल्ट कैसा मिला।
तो फ्रेंड्स, अगर आज का वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स एंड फैमिली में और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।